जब हम एडजस्टमेंट की बात करते हैं तो डेप्थ व्हील का बहुत बड़ा रोल आ जाता है। इसमें क्या होता है कि हमारी जो डेप्थ है अलग अलग क्रॉप के लिए अलग अलग डेप्थ होती है। अब हम सबसे पहले बात करें गेहूँ की। गेहूँ में हमारी चार से पाँच सेंटीमीटर की डेप्थ चाहिए होती है। अगर उससे ज़्यादा चलेगी तो जर्मिनेशन में प्रॉब्लम आएगी, प्लस आपके टिलर भी इफ़ेक्ट होंगे। अगर हम मेज़ लेते हैं तो उसकी डेप्थ थोड़ी हम ज़्यादा जा सकते हैं, पाँच से सात सेंटीमीटर जा सकते हैं। अगर हम चिक भी जाते हैं तो हम आठ से दस सेंटीमीटर भी जा सकते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आती। तो वो डिपेंड करता है क्रॉप पर, उस पर, उसके लिए बहुत ज़रूरी है। तो अलग अलग क्रॉप के लिए अलग अलग डेप्थ है, वो हमें ध्यान में देने वाली बात है। राइस की बात करते हैं तो राइस के लिए हमें दो ही सेंटीमीटर चाहिए होता है। हम मस्टर्ड की बात करते हैं उसके लिए कम चाहिए होता है। तो ऐसे डिपेंड करता है किस क्रॉप को किस पे। और डेप्थ अगर हमने एक बार डेप्थ कर ली, इसका मतलब ये नहीं है कि वो सारे फील्ड में वही काम करेगी। ये डेप्थ व्हील कई चीज़ों पे डिपेंड करता है। अगर हमारा बहुत ज़्यादा मॉइस्ट फील्ड है तो अगर वही हम डेप्थ रख रहे हैं और मॉइस्ट फील्ड में जाएंगे तो वो डेप्थ अपने आप ज़्यादा चले जाएगी, क्योंकि ये मॉइस्ट सॉइल होने के कारण से ये डेप्थ में नीचे जाएगा तो सॉइल बैठ जाएगी, कॉम्पैक्ट होती जाएगी और आपकी टाइम नीचे चले जाएंगे। तो उस केस में हमें उसको ऊपर लाना है, एडजस्ट करना है, इसको नीचे करना है और टाइम को ऊपर लाना है, तो वो एडजस्टमेंट ज़रूरी है। सो इसलिए field to field adjustment depth के लिए बहुत ज़रूरी है। ऐसा नहीं कि आपने एक बार एडजस्ट कर लिया उससे फिर आप चला रहे हो तो आपको बहुत सारी समस्याएं आ सकती हैं। तो फील्ड टू फील्ड डेप्थ का बहुत ज़रूरी है। उसके बाद में आते हैं कैलिब्रेशन पे। अच्छा, कैलिब्रेशन बहुत ज़रूरी है, मैंने बताया ये ये हम इससे एडजस्टमेंट कर सकते हैं, इसमें लिखा होता है, लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि ये लिखा हुआ वो सही है। उसको डबल कंफर्म करने के लिए हमें क्या करें, हम सीड और फर्टिलाइज़र इसमें डाल दें। हमें जानना है कि एक एकड़ में आपको 40 किलो गेहूं का बीज डालना है सपोज, तो वो कैसे डालेंगे, उसके लिए क्या है, उसके लिए फील्ड में दो प्रकार के आप कैलिब्रेशन कर सकते हो। आप एक लैब में भी कर सकते हो और एक आप फील्ड में भी कर सकते हो। हम ऑलवेज प्रीफर में ज़्यादा you know field वाला हम ऑलवेज you know prefer करेंगे, क्योंकि उसके फ़ायदे होते हैं, वो एग्जैक्टली वो होगा। इसमें क्या होता है कि आपको सीड और फर्टिलाइज़र डाल दीजिए, ये पाइप है इसको बाहर निकाल दीजिए, इनके ऊपर पॉलीथीन बांध दीजिए, आप मशीन को चलाइए आपका 30 मीटर या 50 मीटर चलाइए, उसके बाद में वापस उसको कलेक्ट कर लीजिए। फिर आपको देखना होगा कि आपके मशीन में कितनी टाइन है, जैसे नो टाइन है उसकी डिस्टेंस कितनी है, तो डिस्टेंस हमने देखा 20 सेंटीमीटर है एक लाइन से एक लाइन की दूरी, तो 9 इंटू बीस कितना हो गया आपका, 180 हो गया। 180 हो गया तो 180 मीटर आपकी विड्थ हो गई, ठीक है जी। 180 के हिसाब से फिर आप उसको मल्टीप्लाई कर दीजिए, 50 इंटू एक ये 1.8 मीटर कितना हो गया, जितना भी वो हो गया उसमें फिर वो आप कैलकुलेट कर दिए कितना बीज आएगा। एक इतने में इतने ही मीटर में इतना लगा तो एक एकड़ में चार हज़ार होते हैं, उसमें कितना लगेगा। तो वो एक बहुत अच्छा तरीका आपका कैलिब्रेट करने का, उसमें ज़्यादा टाइम लगेगा। और एक बार आपने कैलिब्रेट कर लिया तो फिर आपको एक क्रॉप के लिए तो जब आगे उसको निशान लगा लीजिए कितना कहाँ पे करना है अलग अलग उस पर और जितना बीज किसान को डलवाना होता है, ऑपरेटर को डालना होता है, किस फसल का डालना होता है, तो इस हिसाब से आप उसको कैलिब्रेट कर सकते हैं।